कॉंग्रेस वालो जितनी बड़ा नी है उतनी बड़ा हो दाड़ी कॉंग्रेस वालो जितनी बड़ा नी है उतनी बड़ा हो दाड़ी लेकिन मोदी जी की बहुत ही है मुझबुद बौड़ी मोदी जी को मालूम है देश के तमाम लोगों की नाड़ी मोदी जी को मालूम है देश के तमाम लोगों की नाड़ी फिर कॉंग्रेस के कंशी चले की उनके सामने काड़ी राष्ट्रपती जी का अभी भाषन मजबूत करेगा भारत नेशन विरोध करना है कॉंग्रेस की सेशन विरोध करना है कॉंग्रेस की फेशन इसलिए में उनकी विरोध में कर रहा हूँ भाषन कॉंग्रेस वालों जितनी बड़ा नी है उतनी बड़ा हो दाड़ी लेकिन मोदी जी की बहुत ही है मुझबुत बोड़ी मोदी जी को मालूम है देश के तमाम लोगों की नाड़ी मोदी जी को मालूम है देश के तमाम लोगों की नाड़ी फिर कॉंग्रेस के कहिसी चलेगी उनके सामने काड़ी मोदी जी आदमी है खास मोधी जी आदमी है खास इसलिए उनके साथ है रामदाथ मोधी जी को विकास की है आस मोधी जी को विकास की है आस इसलिए राजनीती में हो गए है पास कॉंग्रेस वाले हमेशा मारते है भास कॉंग्रेस्ट वाले हमेशा मारते है भास इसलिए राजनीती में हो रहे है नापास तो आज यहां माननी राश्टपती के अभी भाष्टन पर चर्चा हो रही है और कॉंग्रेस्ट वालों का और अपोजेशन का आभार वगत करता हूँ कि मतलब वो रोज वेल में आ रहे थे यह तो मतलब राश्टपती का अभी भाष्टन यह है मूदी सरकार के विकास की गंगा काई के लिए लेते हो उनके साथ पंगा तो गंगा छोड़कर आपने इस चर्चा में भाग लिया इसलिए कॉंग्रेस पालिडिका मैं आभार वगत करता हूँ अपोजेशन का आभार वगत करता हूँ और यही आश्या वगत करता हूँ कि आप हमेशे उदर ही रहेगे और हम इदर ही रहेगे तो मतलब आप तिका करने के लिए क्रिटिसाइज करने के लिए आवशकता है तो राष्टरपती जी का अभी भाष्टन जो है पॉइंट टू पॉइंट था सभापती महोद है राष्टरपती जी ने दली समाज है आदिवासी समाज है OBC समाज है, आलप संक्यांग है, जनरल कैटेगरी के लोग है मूदी सरकार ने जनरल कैटेगरी के लोगों को 10% आरेक्षन देने का निर नहीं लिया मूदी सरकार ने सिडूल कास और सिडूल ट्राइब का जो आएक्टरिविस में अमेंडमेंट करने का निर नहीं लिया जाने का मौका नहीं दिया था लेकिन बाबासाब अंबेडगर जी का 125 जन्म दिवस नरेशन मुदी जी ने बनाया बाबासाब अंबेडगर जी का फोटो चेंटल हॉल में नहीं था जब विपी सिंग जी थे तब उन्हों ने वो फोटो लगाया कॉंग्रेस पार्टी को उसकी जानकारी था नहीं थी कि बाबासाब का फोटो चेंटल हॉल में बैटकर बाबासाब ने सविधान लिखा राप्टिंग कमिटी के चेर्मन के नाते राच राच जाकर 16 अलीपू रोड में बाबासाब अंबेडगर काम करते रहे और मतलब एक का जैराम प्रमेश ची एक काम आप ने करना चाहिए था लेकिन ठीक है ना आप ने किया मैं बाबासाब अंबेडगर कर जी को सभीदान सभा में आपने लाया लेकिन इसके पर ले दो बार बाबासाब को हराया मुझे भी स्रीड़ी में हराया इसलिए महें छोड करें जरा गय तो इसलिए ठीक बात है तो इसलिए बाबा साब अंबड़कर जी के लिए सवीधान बदलेगे यह बोलते हैं कि सवीधान बदलेगे हमने तो कांगरेस को बदला है सवीधान क्यों बदलेगे सवीधान बदलने का विशे नहीं है जिस मोदी ने 2019 में सेंटरल हॉल में सवीधान के सवीधान को माता टेक कर उन्हें शपत ले ली है कि बाबा साब के सवीधान का भारत में खड़ा करूंगा सब का साथ सब का विकास इसलिए दिकरा यहां अच्छा प्रकाश तो मतलब मोदी जी ने सब का साथ सब का विकास की बुभी का रखी है और आप चल रहे भारत जोडने के लिए बाबा साब अंबेडगर जी ने और सवीधान ने भारत को जोड़ी गिया है जगड़े होते रहते हैं लेकिन फिर भी हम एक है यहां कोई पाकिस्दान का सवीधान हमारा तो नहीं है यहां कुछ भी हो जाएगा लेकिन देश तूटेगा नहीं जम्मू कास्मिर भी हमारा है अभी हमारे स्ताती बोल रहे थे कि 370 को हटाया है वहले हमने कॉंगरेज को हटाया फिर 370 को हटाया तो इसलिए मतलब हटायने के विश्यद नहीं है तो इसलिए मतलब सभापती महोत है राश्टरपती जी मतलब हमारी अनुस्षिती जन जाती कि राश्टरपती जो है पहले बार बनाया मतलब शिडुल कास का जो राष्टपतिय नरीदर मुदी जी ने बनाया आपको भी बनाया, मुझे भी बनाया तो इसलिए मतलब राष्टपति का जो अभी भाष्टन है तो इसका सपोर्ट करने के लिए जो मेरी रीपगलिन पार्टी अप इंडिया है पापा सब अम्बिडगर जी ने साब भी क्यों ये पार्टी है इस पार्टी के तरफ से इस अभी भाष्टन का सपोर्ट करने के लिए मैं या कड़ा हूँ और सभी लोगों को मैं लिवेदन करना चाहता हूँ यह अभी भास्य जो है अभी भास्यन देश के विकास को आगे ले से जाने वाला है हमारी सरकार आगे बढ़ रही है सबी लोगों को जेकर आगे बढ़ रही है और भारत नरेजल मुदी ने जोट दिया है आप लोगों को जोटने के आवशच Present नहीं है शिरी अजीत कुमार मुयान, जाए भीम, जाए भारत